तो ये हम कैरेक्टर का Front View ड्रॉ करने वाले हैं और आप इसे चाहे ट्रेडिशनली ड्रॉ करो पेपर के ऊपर या फिर इसको डिजिटली ड्रॉ करो, मेथड बिल्कुल सेम है, ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो शुरुआत करेंगे एक सर्कल ड्रॉ करने से। इस सर्कल को बिल्कुल भी परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इसको ट्रेडिशनली ड्रॉ कर रहे हो तो, ठीक है। तो उसके बाद हम इसको बीच में से डिवाइड कर देंगे हाफ और ये इसके बीच में मार्क करेंगे लाइन के बीच में। और उसके बाद दो लाइन में ड्रॉ करने वाले हैं, एक ऊपर और एक नीचे। ये जो दोनों लाइन है ना, ये आंखों पे डिपेंड करता है कि कितनी बड़ी या कितनी छोटी आंखें जो है आप अपने कैरेक्टर्स के लिए ड्रॉ करने वाले हो, तो आप अपने हिसाब से इसको कम या ज़्यादा रख सकते हो। उसके बाद हम ये दो डब्बे बनाने हैं दोनों साइड, और ये डब्बे जो है ये आप देख सकते हो कि one ratio one ratio one का है, ठीक है। दोनों डब्बों का जो गैप है ना, ये एक डब्बे के इक्वल होना चाहिए, ओके। हम इन्हीं दोनों डब्बों के अंदर इसकी आंखें ड्रॉ करने वाले हैं। उसके बाद इसके बीच में हम एक मार्क करेंगे ऊपर लाइन और नीचे सर्कल का बॉटम के बीच में, और ये जो गैप है ना, ये नीचे, ये सेम गैप हमें नीचे लेना है। और यहाँ पे हम इसकी जो कैरेक्टर की जो चिन है ना, चिन, वो ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देंगे, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, और ये दो नैरो लाइन ड्रॉ कर रहे हैं हम, सर्कल से टच होती हुई जा रही है, देख सकते हो आप। उसके बाद हम दो लाइन इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे जो कि इसकी जॉ लाइन ड्रॉ करने में हेल्प करेगी। अभी हम सिर्फ स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, कोई कर्व नहीं दे रहे लाइन में। उसके बाद इसका हेड है ना, इसका हेड ड्रॉ करने के लिए यहाँ से यहाँ तक का हम डिस्टेंस लेंगे सर्कल के टॉप से लेके और ये मिड पॉइंट तक, और वही सेम जो गैप है वो हम ऊपर लेंगे और इसका हेड का कर्व ड्रॉ करेंगे। तो बस हमें सिर्फ इतना ही करना था ये हेड ड्रॉ करने के लिए। और ये जो मेथड है ये बिल्कुल सेम मेथड है हर एज के लिए और फीमेल और मेल दोनों कैरेक्टर्स के लिए। तो अब हम इसके कान ड्रॉ करने वाले हैं और ये जो गैप है ना, ये दोनों लाइन के गैप, ये हम सेम गैप नीचे लेंगे और इसके कान ड्रॉ करेंगे। और ये जो अपर लाइन है इससे नीचे की तरफ ही होनी चाहिए इसके कान का जो टॉप है वो बिल्कुल सेम हम लेफ्ट साइड में भी करेंगे। ये हमने इसके कान ड्रॉ कर दिया और अब मैं इसकी जो मेज़रमेंट्स वगैरह ना वो दे देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए, मतलब आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ इतना गैप है इन चीज़ों के बीच में। तो ये बिल्कुल सिंपल तरीका है, बिल्कुल भी इसमें आपको कोई मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सब कुछ आपको याद हो जाएगा। तो ये जो मैंने स्ट्रक्चर ड्रॉ करा है ना, अब मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करके ड्रैग कर दूँगा राइट की तरफ। और अब हम इसके अंदर कैरेक्टर का जो फेस है वो ड्रॉ करने वाले हैं। अभी तो हमने सिर्फ स्ट्रक्चर ड्रॉ करा था और अब हम इसके हेल्प से इसका जो फेस है वो ड्रॉ करेंगे। तो यही एडवांटेज की वजह से मैंने डिजिटल को प्रेफर किया था। तो इससे आपको जो पहला स्ट्रक्चर है वो भी अच्छे से दिखेगा और उसके बाद जो मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ अब फेस का, वो भी अच्छे से आपको नज़र आएगा। तो यहाँ पे मैंने देख सकते हो कि जो कर्व है ना दोनों साइड, मैंने दोनों कॉर्नर थे उसको राउंड कर दिया है और कर्व कर दिया है और चिन को भी राउंड कर दिया है और बाकी चीज़ें सेम रहने वाली है, हेड का जो कर्व है वो।
उसके बाद हम हम मतलब ये अभी हम फीमेल कैरेक्टर ड्रॉ कर रहे हैं, तो जिसके जिसके वजह से आपको ये ध्यान में रखना है कि फीमेल कैरेक्टर के जो जॉ लाइंस होते हैं ना और चिन, वो बहुत मोस्टली केसेस में राउंड ही होते हैं और आपको भी राउंड ही रखना है, जो कि फीमेल कैरेक्टर के फीचर होते हैं एक तरह से, जो मेल कैरेक्टर से थोड़े से अलग होते हैं फेस के स्ट्रक्चर पे। तो अब मैं इन दोनों के बीच में इसकी आंखें ड्रॉ कर रहा हूँ। आंखें मैं बिल्कुल नॉर्मल सी ही ड्रॉ कर रहा हूँ, कोई बहुत ज़्यादा डिटेलिंग वगैरह नहीं करने वाला, क्योंकि ये भी हम सिर्फ जो फेस का जो स्ट्रक्चर है ना वो ड्रॉ, मतलब फेस जो फ्रंट व्यू होता है कैरेक्टर का वो ड्रॉ कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये एक प्रैक्टिस है। तो यहाँ पे मैंने आई लैशेज ड्रॉ करे हैं, दो कर्व बना दिए हैं। आप देख सकते हो कि मैं बिल्कुल ट्रेडिशनल की तरह ही ड्रॉ कर रहा हूँ, कोई भी बहुत ज़्यादा एडवांटेज नहीं ले रहा, कहीं कॉपी पेस्ट नहीं कर रहा मैं, बस मैंने वो स्ट्रक्चर को कॉपी करा था ताकि आ, मैं इस पर ड्रॉ कर पाऊँ और वो आपको फिर समझ में आ जाए देख अच्छे से। तो ये मैंने फिर इसके जो प्यूपिल्स हैं ना वो ड्रॉ कर दिए हैं और फिर ये जो है इसके आईलिड लाइंस कहते हैं इसको, और फिर यहाँ पे हम इसके आईब्रोज ड्रॉ कर रहे हैं। अभी हम बिल्कुल बेसिक सा एक्सप्रेशन देंगे, एक्सप्रेशन में हम बहुत ज़्यादा कुछ सिंपल रखने वाले हैं अभी हम। तो मैंने ये बिल्कुल नॉर्मल सी आईब्रोज ड्रॉ कर दिया और मैं इसकी आइरिस ड्रॉ कर रहा हूँ इसकी, और ये इसकी हाईलाइट है आंखों के अंदर जो होती है, और ये कुछ सेपरेट आई लैशेज़, ठीक है, जो कि फीमेल आइज़ में होता है। और बस मैं अभी कुछ लाइंस ड्रॉ कर दूंगा हैचिंग टाइप की, और ताकि आप ये थोड़ा इसको वॉल्यूम मिल जाए थोड़ा सा। तो मुझे बता देना कि इसमें मैंने कोई एडवांटेज वगैरह, कोई मतलब किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया मुझे डिटेल डिजिटली ड्रॉ करने से, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ ट्रेडिशनल की तरह ही ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, बस इसमें आप ही का फ़ायदा है कि मैं अच्छे से समझा पाऊँगा आपको। तो ये माउथ और नोज़ की पोजीशनिंग आप देख सकते हो कि ये जो मिड लाइन हमने मार्क करी थी वहाँ पे इसकी नोज़ की पोजीशनिंग है और माउथ की पोजीशनिंग इसकी सर्कल का जो कर्व है ना उससे हल्का सा ऊपर था। और ये हमने नेक ड्रॉ कर दिया इसकी। नेक की जो लाइन होगी ना आंखों के ठीक नीचे होगी। और ये जो कैरेक्टर का जो है ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसकी गाइडलाइन जो है वो हटाता हूँ, ये देखो आप, और इसकी लाइंस वगैरह को मैं रीड्रॉ कर रहा हूँ और अच्छे शेप दे रहा हूँ। तो जब आप ये चीज़ ट्रेडिशनल में करोगे ना तो आपको इरेज करनी पड़ेंगी। तो ये जो हेड का जो फ्रंट फ्रंट व्यू है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है और इसकी एज 18 से आप 24 तक की मान सकते हो। <laughs> और ये कुछ मैं वॉल्यूम के लिए कुछ शेडिंग वगैरह ऐड कर देता हूँ। बाकी ये जो फ्रंट व्यू का जो फर्स्ट कैरेक्टर का, फीमेल कैरेक्टर का, वो कंप्लीट हो चुका है पूरी तरह से। और अब हम सेकंड जो है उसकी तरफ जाएंगे जो कि टीनेज को, ये तो हमने एडल्ट कैरेक्टर ड्रॉ करी है और अब हम टीनेज की तरफ जाते हैं।
तो अब टीनेज कैरेक्टर ड्रॉ करने के लिए जो मेथड है ये बिल्कुल फर्स्ट वाले की तरह है, बिल्कुल सेम, कहीं पे भी कोई डिफरेंस नहीं है। तो अब ज़रा ध्यान से देखना, ठीक है। ये जो गैप है ना सर्कल के बॉटम से लेके और ये जो चिन तक का जो गैप है, इसके बीच में हम ना एक मार्क करेंगे और हम वो जो जॉ लाइन हमने ड्रॉ करी थी ना स्ट्रेट लाइन, वो हम अब यहाँ से ड्रॉ करेंगे। कॉर्नर की पोजीशनिंग बिल्कुल सेम है, बस नीचे वाली जो पोजीशनिंग है वो थोड़ी ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देंगे। और ये मैं पहली वाली लाइन जो है उसको इरेज कर देता हूँ। सिर्फ यही चेंज है और उसके अलावा कुछ भी चेंज नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं बिल्कुल इसी का यूज़ करते हुए मैं टीनेज जो कैरेक्टर है वो ड्रॉ करूँगा अभी। तो सिमिलरली मैंने जो फेस का जो शेप है, जॉ कॉर्नर्स जो होते हैं, उसको मैंने राउंड कर दिया है और चिन जो है उसको और ज़्यादा राउंड करने वाले हैं, क्योंकि जो कैरेक्टर के जो जो एज है ना जितनी कम होती है उसकी जो जॉ लाइन्स और चिन होते हैं वो उतने ही राउंड होते जाते हैं। ये एनिमे का मतलब रूल है, ये तो रियल लाइफ में भी कुछ ऐसा ही होता है। तो ये मैंने बिल्कुल सेम हर चीज़ ड्रॉ करी है, आंखें वगैरह भी मैंने सिमिलरली ड्रॉ कर सिमिलरली ड्रॉ करने की कोशिश की है। और बस इसमें एक डिफरेंस जो आपको आ जाएगा वो ये होगा, इसमें नोज़ और माउथ की जो पोजिशनिंग होगी ना वो ऊपर की तरफ हल्की से शिफ्ट हो जाएगी, क्योंकि हमने इसकी चिन को ऊपर की तरफ शिफ्ट करा है, तो जिसके लिए इसकी नोज़ और माउथ की पोजिशनिंग है वो भी ऊपर की तरफ चली जाएगी। अब पहले हमने ये जो ड्रॉ करा था इसके मिड पॉइंट के पास इसकी नाक ड्रॉ करी थी, ठीक है, आ, लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, मिड पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रॉ करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अब मैं इसी जो लाइंस वगैरह हैं उनको थोड़ा रीड्रॉ करके थोड़ा स्मूथ कर देता हूँ और इसकी नेक भी ड्रॉ करनी बाकी है अभी। तो नेक की जो पोजिशनिंग है वो भी बिल्कुल सेम है, आंखों के बिल्कुल नीचे की तरफ। और ये मैंने बिल्कुल सेम इसके गर्दन पे जो शेडो है वो ऐड कर दिया है। और बस फिर हमारा जो कैरेक्टर है टीनेज वाला वो रेडी हो चुका है। ये भी फीमेल कैरेक्टर ही है, हम मेल कैरेक्टर बाद में ड्रॉ करेंगे। इसकी एज आप समझ सकते हो 10 से पंद्रह साल के बीच में हो सकती है। <laughs> तो अब हम थर्ड कैरेक्टर की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा होगा किड। उसके लिए भी हम बिल्कुल ही एग्जैक्टली सेम मेथड यूज़ करने वाले हैं। तो मैंने इसको कॉपी करके ड्रैग कर दिया है और इसकी जो चिन होगी ना वो यहाँ से होगी, सर्कल से बिल्कुल टच होती हुई जा रही है। हमें बिल्कुल टच कर देना है सर्कल पे और नीचे वाली जो है वो मैं इरेज कर देता हूँ पहली वाली। तो बस ये चेंजेस हमें करने हैं किड कैरेक्टर ड्रॉ करने के लिए। एक और चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि ये जो है इसमें हम और ज़्यादा कर्व कर देंगे इसके जो जॉ लाइंस हैं और जो चिन है बिल्कुल राउंड कर देंगे एक तरह से। उसके बाद जो आंखें हैं वो मैं बिल्कुल सिमिलरली ड्रॉ कर रहा हूँ जैसे मैंने फर्स्ट टू कैरेक्टर्स के लिए ड्रॉ करा था।
और इसमें मैं थोड़ी जो प्यूपिल्स है ना वो बड़ी रख रहा हूँ क्योंकि किड कैरेक्टर के थोड़े से बड़े आँखें होते हैं और ये हाईलाइट्स वगैरह तो बिल्कुल सेम ही है। और इसकी नोज़ ड्रॉ करने के लिए सबसे आसान होता है किड कैरेक्टर की नोज़ ड्रॉ करना, बस हमें एक डॉट ही ड्रॉ करना है एक इस तरीके से बस। और इसकी जो ये आप देख सकते हो कि ये हमने थोड़ी और ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दी है, ये ऑलमोस्ट ऊपर आंखों वाली लाइन पे टच कर रही है इसकी आंखें, वो सॉरी नोज़ इसकी, और इसकी जो माउथ है वो नीचे वाले पॉइंट के पास है। और ये जो हेड का जो कर्व है ना वो हम थोड़ा सा नीचे ले लेंगे, जो हमने इनिशियली लिया था हेड का कर्व। बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल सेम ही रहने वाली है। ये हमने नेक ड्रॉ करा है यहाँ पे और आई लैशेज़ और इसकी जो आईब्रोज है वो, उसके बाद जो कैरेक्टर हमारा रेडी हो चुका है। ये मैं शेडोज़ वगैरह ऐड कर देता हूँ। और तो इसकी जो एज है वो पाँच से आठ साल के बीच में आप कह सकते हो। तो अब मैं एक छोटा सा रिकैप दे देता हूँ कि मैंने इसमें टेक्निक में क्या किया है और क्यों आप इसे सिर्फ पाँच मिनट में कर सकते हो। एक सर्कल ड्रॉ किया, उसको बीच में से डिवाइड किया, इसके बीच में एक मार्क करा और दो लाइन ड्रॉ करे, एक ऊपर और एक नीचे मिड पॉइंट के, और उसके बाद नीचे भी एक मार्क किया और वो जो सेम गैप हमने नीचे लिया और वहाँ से फिर हमने इसकी चिन ड्रॉ की स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हुए, फिर हमने इसकी जॉ लाइन ड्रॉ की स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हुए, और अब हम इसके जो हेड का जो कर्व है वो हमने ये जो गैप है मिड पॉइंट से लेके सर्कल के टॉप तक वो अपने ऊपर लिया और फिर वहाँ से हेड का कर्व ड्रॉ कर दिया। उसके बाद दो कान ड्रॉ कर दिया, ये जो हमने आंखों के लिए लाइन ड्रॉ करी थी उसके नीचे आना चाहिए। और फिर सिमिलरली अलग अलग एजेस के लिए हमने इसकी जो है जॉ लाइन वो स्विच करते गए, वो थोड़े ऊपर की तरफ शिफ्ट करते गए। बस यही टेक्निक है। और उसके अलावा हमने दो आंखों के लिए दो बॉक्सेस ड्रॉ किए जो कि हर एजेस के लिए सेम है, one ratio one ratio one का। तो बस यही पाँच मिनट की टेक्निक है जो आपको मेल कैरेक्टर्स के लिए भी अप्लाई करना है। तो मैंने बिल्कुल सेम चीज़ कॉपी कर दिया यहाँ पे। और हमें इसमें क्या ध्यान में रखना है, ये अब मेथड बिल्कुल सेम है, लेकिन जब हम ड्रॉ कर रहे होंगे ना तो उसमें क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है कि ये जो चिन और ये जॉ कॉर्नर्स हैं वो थोड़े से कम राउंड होंगे फीमेल कैरेक्टर्स के मुकाबले। राउंड तो ये भी होंगे लेकिन हल्के से शार्प होंगे। मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, वो देख सकते हो आप, वो जो कॉर्नर है वो पूरी तरह से राउंड नहीं रखा है और जो चिन है वो थोड़ी सी फ्लैट है। तो चिन को इस तरीके से फ्लैट रखना है, और क्योंकि हमारा ये मेल कैरेक्टर, तो मेल कैरेक्टर्स के जो नॉर्मली जो होते हैं चिन वो फ्लैट होते हैं। और देख सकते हो कि ये जो है फीमेल कैरेक्टर का जो मैंने ड्रॉ किया था वो इस तरीके से राउंड ड्रॉ किया था चिन का, जॉ का जो कॉर्नर है वो। लेकिन ये जो है मेल कैरेक्टर का, ये मैं इस तरीके से थोड़ा सा एज, थोड़ा सा कॉर्नर रख रहा हूँ इसका यहाँ पे, ठीक है, पूरी तरह से राउंड नहीं है। और ये जो चिन है ये इस तरीके से पूरी मैंने राउंड ड्रॉ करी थी मेल फीमेल कैरेक्टर्स के लिए, लेकिन मेल कैरेक्टर्स के लिए मैं यहाँ पे फ्लैट रख रहा हूँ। और इसकी आंखें ड्रॉ करेंगे तो इसकी आंखें हम कैसे ड्रॉ करते हैं, मैं नॉर्मली आंखें ड्रॉ करने वाला हूँ इस तरीके से, आ, बिल्कुल सिंपल सा शेप है आंखों का।
तो बस अब इन्हीं दोनों लाइंस के बीच में हम इसकी आंखें ड्रॉ कर देंगे बीच में। पोजीशनिंग बिल्कुल सेम है, आप देख सकते हो। बस आंखों का जो साइज़ है वो थोड़ा सा छोटा हो गया है, मतलब इसकी जो विड्थ है वो थोड़ी सी कम हो गई है। तो ये बिल्कुल आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके की आंखें ड्रॉ कर रहे हो अपने कैरेक्टर के लिए। बाकी सारी चीज़ें जो है वो सेम रहने वाली है। तो ये इसकी आईलिड लाइंस होगी और ये जो नोज़ है ये इस लाइन के हिस्से लेकर और ये नीचे जो मिड लाइन है वहाँ तक होगी इसकी नोज़। तो परफेक्ट पोजीशनिंग आ गई हमारे पास। और माउथ की जो पोजीशनिंग है वो सर्कल से थोड़ी सी ऊपर की तरफ है। तो इसी के साथ हमने मेल कैरेक्टर जो है वो ड्रॉ कर लिया है। और इसकी जो आईब्रोज़ है वो थोड़ी सी नीचे की तरफ होंगी, जो ऑलमोस्ट लाइन को टच कर रही होंगी। और इसकी जो नेक है वो हल्की सी वाइडर होगी फीमेल कैरेक्टर के मुकाबले। तो बस मेल कैरेक्टर जो हमारा रेडी हो चुका है। थोड़ी शेड वगैरह ऐड कर देता हूँ। और तो हमने जो एडल्ट है वो बिल्कुल सेम मेथड का यूज़ करते हुए ड्रॉ कर लिया, आप देख सकते हो मेथड बिल्कुल सेम है, मैं फिर से कह रहा हूँ। और बस हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है, जो इसकी जो जॉ लाइन थी और जो चिन थी वो, बस उसके अलावा सारी चीज़ें सेम है। तो इसकी जो नोज़ का शेप है आप देख सकते हो, इसमें छोटी सी है और इसमें जो नोज़ का शेप है वो थोड़ा सा बड़ा है। ये भी ये भी एक डिफरेंस है जो कि मेल कैरेक्टर को फीमेल कैरेक्टर के डिज़ाइन से थोड़ा सा अलग करता है। अब इसके टीनेज की तरफ बढ़ते हैं। इसमें भी हम थोड़ा सा कॉर्नर रखेंगे और इसमें जो है चिन वो ज़्यादा फ्लैट नहीं होगी, हल्की सी कर्व ही होगी, क्योंकि कैरेक्टर जो है वो एज में तो काफ़ी कम है। इसकी आंखों का जो डिज़ाइन है ना वो मैं ऊपर वाले एडल्ट की तरह नहीं ड्रॉ कर सकता, क्योंकि जो मेल कैरेक्टर्स के जो आंखों का डिज़ाइन होता है वो अलग-अलग होता है हर एज के लिए। फीमेल कैरेक्टर्स में ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन मेल कैरेक्टर्स के लिए अलग-अलग होता है। तो इस तरीके से मैंने थोड़ी बड़ी आंखें ही ड्रॉ की है और डिज़ाइन में हल्का सा चेंज करा है, आप देख सकते हो, लेकिन ज़्यादा चेंज भी नहीं है। और मैंने वही सिमिलरली इसके जो माउथ और नोज़ की पोजिशनिंग है हल्की सी ऊपर शिफ्ट कर दी है और बाकी सारी चीज़ें सेम है। आप अपने हिसाब से हमेशा इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस ये हमारा रेडी हो चुका है कैरेक्टर। और अब हम बढ़ते हैं किड की तरफ। इसमें भी हम बिल्कुल जैसा हमने फीमेल के लिए ड्रॉ किया था बिल्कुल वैसे ड्रॉ करेंगे, लेकिन इसमें ना हम बिल्कुल भी जॉ कॉर्नर्स जो है वो नहीं रखने वाले, बिल्कुल राउंड कर देंगे और चिन भी बिल्कुल राउंड कर देंगे, क्योंकि किड्स कैरेक्टर ना फीमेल और मेल ऑलमोस्ट सिमिलर ही होते हैं, बस आंखों के डिज़ाइन का फ़र्क होता है बस।
देख सकते हो कि ये मैंने हेड का जो गैप लिया है वो बिल्कुल फीमेल कैरेक्टर की तरह थोड़ा सा नीचे की तरफ लिया है। और आँखें जो है वो मैंने बड़ी बड़ी ड्रॉ की है <laughs> क्योंकि ये आप अगर आपने अगर ओशिनो को देखी है तो उसमें आप देख सकते हो कि जब वो जो है कैरेक्टर जब छोटा था वो तो उसकी आंखें देख सकते हो आप कितने बड़े बड़े थे और वो दोनों ही भाई बहनों की आंखें जो थी वो बिल्कुल ही सेम थी लगभग। तो वही है किड कैरेक्टर्स के लिए ना ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते मेल और फीमेल में। और थोड़ा आई लैशेज़ को मैं थिक कर रहा हूँ, उसके बाद जो हमारा किड कैरेक्टर है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो ये पाँच मिनट की एक्सरसाइज है जो कि आप प्रैक्टिस के तौर पे डेली कर सकते हो, कहीं पे भी आप क्लास में हो या फिर घर पे हो, कहीं पे भी कर सकते हो। और ये आपको बिल्कुल परफेक्ट बना देगा इसको Front View ड्रॉ करने में मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टर्स का। तो यहाँ में मैं कुछ आई पे ना, आईज़ पे इनके शेडो जो है वो मैंने ऐड करना भूल गया था, वो मैं अभी ऐड कर रहा हूँ। काफ़ी वॉल्यूम मिल जाता है आंखों को ये शेडो ऐड करने से। तो बस फिर आज का जो हमारा सेशन था एनिमे कैरेक्टर्स के Front View के ऊपर मेल और फीमेल कैरेक्टर्स का, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी है, जैसे इन हेड्स को अलग अलग एंगल में ड्रॉ करना, अभी हमने Front View में ड्रॉ करा है सिर्फ, और उसके अलावा इसके बाल वगैरह ड्रॉ करना हम सीखेंगे, जिसके ऊपर मैं अलग से वीडियो की पूरी सीरीज़ लाने वाला हूँ। तो फिर प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और ताकि आप मिस ना करो, और इस वीडियो को, ट्यूटोरियल को लाइक कर देना अगर आपको पसंद आया हो तो। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ओके।